सल्मान खान के घर पर हुई फारिंग मामले में एक और नया अपडेट सामने आया है 14 अप्रेल को गेलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर हुई घतना के बाद जहां क्राइम ब्रांच ने सोमवार यानी 15 अप्रेल को जाँच परताल की बाद दो संग्दिक्दों को हिरासत में लिया था तो महीं अब पुलिस अनमोल बिश्नुई की आईपी एड्रेस को ट्रेस करने में सफल हो गई है उन्होंने पता लगा लिया है कि कहां से वो फेस्बुक पोस्ट किया गया था जिसमें घतना के जिम्मेदारी लेने का जिक्र किया गया था एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी ने सोमवार यानी 15 अप्रेल को बताया कि सल्मान खान के मुंबई वाले आवास पर गोलिबारी की जिम्मेदारी लेने का दावा करने वाले फेस्बुक का आईपी एड्रेस यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल पता पुर्तगाल का पाया गया है उन्होंने बताया कि पुलिस को शक है कि रविवार यानी 14 अप्रेल को जेल में बंग गैंक्स्टर लॉरिंस बिश्णोई की भाई अनमोल बिश्णोई द्वारा कतित तौर पर फेस्बुक पोस्ट अप्लोड करने के लिए वीपिएन का इस्तमाल किया गया था गोली बारी करने के जिम्मदारी का दावा करने वाला फेस्बुक पोस्ट 14 अप्रेल की सुभा करीबन 11 बजे सामने आया जिसके कुछ घंटे पहले सुभा करीबन 5 बजे सल्मान खान के गलेक्सी अपार्टमेंट पर दो अग्यात बाइक सवार लोगों ने गोलिया चलाई अधिकारी का कहना है कि FB पोस्ट का IP पता पुर्तगाल का पाया गया है हम इसकी जाच कर रही है उस फेस्बुक पोस्ट में लिखा गया सल्मान खान हमने आपको ट्रेलर दिखाने के लिए ऐसा किया ताकि आप हमारी ताकत को समच सके यह अखरी चतावनी है और इसके साबिक शूटरों ने कुछ दिन पहले बांदरा स्थित सल्मान खान के आवास के बाहर रेकी की थी पुलिस ये साबित करने के लिए गेलेक्सी अपार्टमेंट के पास के इलाके के CCTV फुटेज की जाच कर रही है कि क्या गोली चलाने वाले उस भीड का हिस्सा थे जो 11 अप अपार्टमेंट की सुरक्षा को और भी जादा ताइट कर दिया गया है अधिकारी ने कहा कि अभी नेता को वाई प्लस सुरक्षा मिली है लेकिन फाइरिंग के बाद उनकी सुरक्षा में पुलिस वालों की संख्या बढ़ा दी गई है उन्होंने कहा कि पुलिस सल्मान खा फिल्म की शूटिंग के लिए बाहर होंगे साफधानी बढ़ती जाएगी SPU यानि की स्पेशल पुलिस यूनिट की गाड़ी गिलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर तैनात रहेगी एतियाद के तौर पर अपार्टमेंट के बाहर स्थानिय पुलिस भी तनात है और गश्त बढ़ा दी गई है